नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel Clean News MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। एमपी सरकार ने बजट 2025 पर मांगे सुझाव। बजट 2025 की तैयारियों में जुटी मोहन यादव सरकार ने प्रदेश के नागरिकों से बजट को लेकर सुझाव मांगे। सरकार ने प्रदेश के लोगों से पूछा कि किस जिले में, किस तहसील में किस तरह के उद्योग या लघु उद्योग लगाए जा सकते हैं जिससे रोजगार बढ़ सके। प्रदेश में पुराने शहरों की सड़कों, गलियारों के चौड़ीकरण, कस्बों के अंतर विकास और अतिक्रमण व झुग्गी मुक्त बनाने को लेकर सुझाव देने के लिए कहा। अप्रैल तक मंजूरी तो सिंहस्थ में दौड़ेगी इंदौर उज्जैन मेट्रो। सिंहस्थ से पहले इंदौर और उज्जैन के बीच मेट्रो दौड़ने लगेगी। फिलहाल डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाई जा रही है। मेट्रो अफसरों की माने तो दिसंबर तक रिपोर्ट बनकर तैयार हो जाएगी। कैबिनेट में मंजूरी मिलने, फंडिंग और निर्माण एजेंसी तय होते ही काम की शुरुआत हो जाएगी। सीबीएसई परीक्षाएं 15 फरवरी से 4 अप्रैल तक चलेंगी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने बुधवार देर रात दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा की तारीखों का ऐलान कर दिया। परीक्षाएं 15 फरवरी से होंगी। दसवीं की परीक्षा 18 मार्च तक और बारहवीं की परीक्षा 4 अप्रैल तक चलेंगी। पिछले परिणाम छह महीने पहले ही आए थे। इंदौर से बैंकॉक के लिए जल्द शुरू होगी डायरेक्ट फ्लाइट। इंदौर एयरपोर्ट से जल्दी एक और इंटरनेशनल फ्लाइट शुरू होने की संभावना है। इंडिगो एयरलाइंस इंदौर से बैंकॉक के लिए डायरेक्ट फ्लाइट शुरू करने की योजना बना रही है। इंदौर से बैंकॉक फ्लाइट शुरू करने के लिए एयर इंडिया भी काफी समय से प्लानिंग कर रही है। इसके लिए एयर इंडिया कंपनी ने पिछले दिनों एयरपोर्ट अथॉरिटी को प्रस्ताव भी बनाकर दिया था। तीर्थ के रूप में विकसित होंगे श्री कृष्ण से जुड़े स्थल। मध्य प्रदेश में भगवान श्री कृष्ण से जुड़े स्थलों को श्री कृष्ण पाथे के रूप में विकसित किया जाएगा। बुधवार को ही डॉक्टर मोहन यादव कैबिनेट की बैठक में इस संबंधी प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। कैबिनेट बैठक में श्री कृष्ण पाथे में होने वाले निर्माण कार्यों और अन्य स्वरूपों पर मंत्रियों के बीच चर्चा की गई। इंदौर मनमाड़ नई रेल लाइन के लिए तीन जिलों के सतहत्तर गांव की जमीन का होगा अधिग्रहण। बहुप्रतीक्षित इंदौर मनमाड़ नई रेल लाइन परियोजना में अब जमीनी स्तर पर काम शुरू हो गया। इस परियोजना में मध्य प्रदेश के तीन जिलों के सतहत्तर गांव से होकर रेल लाइन गुजरेगी। हाल ही में रेल मंत्रालय ने इस गांव की जमीन का अधिग्रहण करने के लिए गजट नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। सर्द हवाओं ने बढ़ाई सिहरन, प्रदेश में पचमढ़ी सबसे ठंडा, उमरिया मंडला में भी पारा दस डिग्री से नीचे। उत्तर की ओर से आ रही सर्द हवाओं की असर से प्रदेश में सिहरन बढ़ गई। इस वजह से लगभग सभी शहरों में न्यूनतम तापमान में गिरावट हो रही है। इसके साथ साथ हवाओं संग कुछ नमी आने के कारण कोहरा और धुंध भी छा रहा है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक मौसम का ऐसा मिजाज अगले दो दिन तक बना रह सकता है।
भोपाल का दक्षिण भारत से हवाई कनेक्शन होगा मजबूत, हैदराबाद बेंगलुरु के लिए नई उड़ानें दिसंबर से। भोपाल का दक्षिण भारत के साथ हवाई कनेक्शन जल्दी पहले से मजबूत हो जाएगा। एयर इंडिया की सहयोगी कंपनी एयर इंडिया एक्सप्रेस ने भोपाल से हैदराबाद एवं बेंगलुरु उड़ान शुरू करने की तैयारी की। जल्दी बुकिंग शुरू हो जाएगी। 22 नवंबर तक खुलेगा ऑनलाइन मान्यता पोर्टल, सौ बिस्तर अस्पताल की शर्त से राहत प्राप्त कॉलेज कर सकेंगे आवेदन। हाईकोर्ट के जबलपुर बेंच ने बहुचर्चित नर्सिंग फर्जीवाड़े से जुड़े मामले में नर्सिंग कॉलेज को राहत दी है। इसके अंतर्गत नर्सिंग काउंसिल को 22 नवंबर तक ऑनलाइन मान्यता पोर्टल खोले रखने के निर्देश दिए। इस अवधि में सौ बिस्तर अस्पताल की शर्त से राहत प्राप्त कॉलेज आवेदन कर सकेंगे। 2000 के नोट बदले जाने पर बोली कांग्रेस, बीजेपी के राज में ये एक नया फ्रॉड। एक साल पहले 2023 में चलन से बाहर हुए 2000 के नोट राजधानी भोपाल की एक बस्ती के लोगों द्वारा बदले जाने की खबर बाहर आते ही सियासत शुरू हो गई। कांग्रेस ने आरबीआई द्वारा बदले जा रहे नोटों की बाजार में मौजूदगी पर सवाल उठाए।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।